Welcome back to my channel. बहुत बहुत स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पे। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे। अभी शुरुआत पे ही मैं अपनी मेहंदी दिखा रही हूँ। तो ये मेहंदी मैंने लगाया है और पूरा सामान बीतने को है और अभी सिर्फ़ एक दिन पहले ही मैं ये मेहंदी लगाई हूँ। तो इसलिए मैं थोड़ा सा ये वीडियो ऐड कर दी हूँ। तो बहुत अच्छा ही हम माँ बेटी ने जाके लास्ट में मेहंदी लगाया और फिर वैसे तो गाँव में मैं लगा सकती थी जब गई थी तो, पर वहाँ पे एकदम ही टाइम नहीं मिला मुझे तो फिर हम लोग नहीं लगाए, लगा पाए थे। और यहाँ पे मॉर्निंग का सुबह हो गया है मतलब मॉर्निंग होगी, मॉर्निंग में ही मैं पूजा कर रही थी घर में, और घर में पूजा हो गया है, बाहर भी प्रणाम कर लिए हैं और अभी हम मंदिर आए हैं। तो मंदिर में मैं, कृति और सृष्टि आए हुए हैं। तो अब यहाँ पर पूजा कर लेंगे और उसके बाद में यहाँ पे माँ काली जी का भी दर्शन होता है और शंकर भगवान जी को भी हम लोग जल चढ़ा देते हैं। तो ये मेरे घर से बस दो मिनट के रास्ते पे ही मंदिर है तो बस मुझे यहाँ पे आना ही इस मंदिर में ज़्यादा अच्छा लगता है क्योंकि यहाँ पे माता काली जी का भी है तो, तो फिर हमें दोनों भगवान जी लोग का दर्शन हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए अभी हम पूजा कर लिए हैं और यहाँ पे बट सावित्री का पूजा होता है तो फिर यहाँ भी हम लोग पूजा कर लेते हैं। मतलब मंदिर में करते हैं तो फिर बाहर में भी धूप काटी दिखाते हैं और सिंदूर टीका लगाते हैं, यहाँ भी पूजा करते हैं और उसके बाद में अभी घर जाएँगे। तो आज ये उस दिन का ही है, जिस दिन का तो वीडियो में तो कृति नहीं है, बस फ़ोटोज़ मैंने थोड़ा सा दिखा दिया है। और यहाँ पे देखिए अभी बारिश होने लगी थी और मैं सोची थी कि आज घर में कुछ साफ़ सफ़ाई भी कर लूँगी। तो अभी बच्चे लोग अभी सो सो गए हैं और अभी उठ नहीं रहे हैं तो मैं बोली कि जल्दी से उठो ताकि घर का सब काम मैं कर सकूँ जल्दी जल्दी।
तो देख रहे हैं ना बच्चे लोग कैसे मतलब उठने का नाम नहीं है लोग का मतलब उठना नहीं चाहते हैं। अब इतना सारा घर में आज काम है। मैंने सोचा आज मैं चार बजे से उठी हूँ तो कि सारा काम निपटा लूँगी एक ही दिन में। पर ये लोग का सोना का मतलब सोए हुए हैं तो उठ ही नहीं रहे हैं उस रूम से इस रूम इस रूम से उस रूम और मेरा काम सब रुका हुआ है अभी।
तो यहाँ पे मैं घर की साफ़ सफ़ाई करने की बातें ही हो रही थी, जैसे कि पूरे घर में वैसे तो नीचे का सब एरिया अच्छा है मतलब हस्बैंड जी ने बहुत अच्छे से साफ़ सफ़ाई किया था, पर ऊपर में झोल थे तो मैंने थोड़ा सा झाड़ के बहुत अच्छे से झाड़ देती हूँ और फिर पर्दे लगा देती हूँ तो अच्छा लगता है। और यहाँ पे कुछ बर्तन है जो सृष्टि धोने लगी थी, क्योंकि काम बढ़ता है तो फिर बच्चे लोग हेल्प करते ही करते हैं, क्योंकि अकेले का होता नहीं है। मैं और कृति अपने दूसरे रूम की सफ़ाई कर रही थी, क्योंकि पूर्णिमा है तो फिर रक्षाबंधन स्टार्ट है आ जाएगा। इसलिए हम लोग एक दिन पहले ही सारा काम सोचे थे, दो दिन पहले ही कि कर लेते हैं। फिर टाइम नहीं मिल पा रहा था तो फिर इसीलिए तो फिर किट्टू अपने रूम का सफ़ाई कर रही है और फिर मैं सृष्टि इधर का मैं ही कर रही थी, फिर बाद में सृष्टि ने भी हेल्प किया और फिर सब नहा धोआ लिए थे, काम सब हो ही गया था। तो सृष्टि भी बना, कृति बना रही थी ये चीला। तो चीला बहुत ही टेस्टी बनाती है। तो ये नेक्स्ट डे का था, उस दिन का तो साफ़ सफ़ाई का हो गया। ये दूसरे दिन जब सीटू और और माँ भी आई थी तो फिर ये चीला बनाई थी। और यहाँ पे शाम का समय में माँ मॉर्निंग में आई थी तो आज माँ भी मिलने आई थी हम लोगों से। तो सृष्टि यहाँ पे भुट्टा पकाई है और फिर भुट्टा खा लिए थे हम लोग, फिर चाय पी रहे थे। थोड़ा सा मेरा मन ठीक नहीं रहता है बीच बीच में मतलब तबीयत अप डाउन होते रहता है। तो फिर हस्बैंड जी भी बैठे हुए हैं तो ड्यूटी से आ गए थे, ये शाम का समय था तो भुट्टा सभी लोग खा रहे थे। और माँ आई है तो मैं सोची कि थोड़ा सा यहाँ पे खाना बना देती हूँ। तो खाना वैसे तो बचा हुआ है, सभी लोग ने लेट से खाया था तो फिर खाना बचा हुआ है, लेकिन मैं थोड़ा सा माँ जी के लिए हस्बैंड जी के लिए बना दे रही हूँ तो थोड़ा सा सेवई और आलू बरबट्टी की भुजिया और रोटी बनाऊँगी। तो दोपहर में दाल चावल बनाए थे तो दाल चावल और आलू फ्राई था तो वो बचा हुआ है तो बस थोड़ा सा माँ के लिए रोटी बनाएँगे और मेरे हस्बैंड जी के लिए बनाएँगे और भुजिया थोड़ा सा बना दिए हैं। तो बस यही था आज का ये आ, मतलब रात का खाना था। माँ खाना खा के अभी घर चली जाएगी। तो बस आज की ये छोटी सी वीडियो है मैंने शेयर किया है और अभी रक्षाबंधन का ब्लॉग जाएगा मेरा। थोड़ा सा वीडियो अपलोड करने में टाइम लग गया क्योंकि मेरा फ़ोन थोड़ा डिस्टर्ब है और नहीं हो रहा था और अभी मैं ये बहुत मुश्किल से वीडियो कृति के फ़ोन में डाल के और अपलोड की हूँ। तो बस यही था आज का वीडियो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक।